Hello everyone, welcome to myupsc. देखिए, ये एक अभी कल ही लेटर निकला है, जिसमें ये लेटर जो विशेष सचिव हैं उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के, इन्होंने लिखा है। इसमें पहले नंबर पे आप देख रहे हैं ये निदेशक है उच्च शिक्षा विभाग के प्रयागराज, इनको लिखा है ये, और भी कई हैं जिनको लिखा है, कुलपति, वित्त अधिकारी वगैरह, लेकिन ये जो हायर एजुकेशन है उनको भी डायरेक्टर को, निदेशक को ये लिखा है इन्होंने। और ये लेटर में क्या है, इसमें ये जो मिनिस्टर हैं हायर एजुकेशन के, जो मंत्री है, शिक्षा मंत्री उत्तर प्रदेश के, उनकी एक मीटिंग होने जा रही है अभी तेरह मार्च को, होली के बाद में ये तेरह मार्च को ये मीटिंग होगी। इसमें जो एजेंडा है मीटिंग का, जो डेढ़ बजे तेरह मार्च को मीटिंग होगी, उसमें देखिए ये पॉइंट नंबर फोर देखिए आप, पॉइंट नंबर फोर में है जो एडवर्टाइजमेंट नंबर 51 है UPHESC का, ये 1017 जो असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती है 1017, इसको भी इसमें शामिल किया गया है। तो इनको लिखा है कि आप आइए इतने बजे मीटिंग में और इन बातों पे चर्चा होगी। अब यहाँ से कई चीज़ें निकल के आ रही है। एक तो ये कि सरकार है जो अब ये एग्ज़ाम करवाने जा रही है। दूसरा, अगर आपने अपनी तैयारी कम कर दी है, रोक दी है, तो अब वाप, वापस से बुक्स निकाल लीजिए। Test series हम करवा रहे हैं, रेगुलर करवाते रहेंगे। एक काम और जो आप कर सकते हैं इसमें, आप भी अपने लेवल पे देखिए, गवर्नमेंट तो अपनी स्पीड से अपने लेवल से कर रही है, लेकिन आप भी अपने लेवल पे कहीं सोशल मीडिया वगैरह पे जाके, और ताकि गवर्नमेंट पे इसमें थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा। और वो कैसे होगा, सोशल मीडिया वगैरह पे जाके आप एक सिंपल और अच्छी लैंग्वेज में जो चीफ मिनिस्टर ऑफिस है, सीएमओ उत्तर प्रदेश, या जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर उत्तर प्रदेश के, उनको टैग करके और लिख सकते हैं कि ये मीटिंग होने जा रही है, ये अच्छा कदम है, लेकिन आपसे आग्रह है कि आठ नौ महीने हो गए हैं लगभग एग्ज़ाम का एडवर्टाइजमेंट निकले हुए, लेकिन अभी तक एग्ज़ाम की डेट नहीं आई है, एग्ज़ाम नहीं हुआ है, तो उम्मीद है कि आप इसमें को जल्दी से जल्दी एग्ज़ाम करवाएंगे। इस तरीके की आप एक लैंग्वेज लिख सकते हैं और उससे क्या है कि जब आप उनको टैग करते हैं तो ओबियसली फ़र्क पड़ेगा इस चीज़ का। ये मीटिंग होगी तो इसमें मैसेज जाएगा एक कि ये एग्ज़ाम आपको जल्दी करवाना है। दो तीन चीज़ें और हैं। एक तो एक वीकली करंट अफेयर्स का शुरू किया है, तो वीकली का मतलब ये नहीं है, कुछ लोग पूछ रहे थे इसलिए मैं चर्चा कर रहा हूँ, वो ये नहीं है कि अभी मार्च का करवा रहे हैं, या जो अभी फर्स्ट वीक है मार्च का चल रहा है इसके करवाए हैं। आप देखिए उसमें आपको पिछले 15 से 18 महीने का करंट अफेयर्स करवाया जाएगा और उसमें क्या रहेगा कि सपोज अभी मार्च चल रहा है तो, या फिर आप देखिए जैसे जनवरी का फर्स्ट वीक का कवर करवाया है तो जो लास्ट ईयर जनवरी 2022 के पहले वीक और जनवरी 2023 का पहला वीक, ये दोनों साथ में लेके चल रहे हैं। इस तरीके से करवाया जा रहा है आपको। तो आने वाले आपके एग्जाम तक पिछले 15 से 18 महीने का करंट अफेयर्स भी अच्छे से कवर हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा आपको, और इम्पोर्टेंट टॉपिक ही ले रहे हैं उसमें, तो आप उस कोर्स को भी सीरियसली लीजिए, जो करंट अफेयर्स के करवाए जा रहे हैं उसको सीरियसली लीजिए। और Test series वगैरह जिन्होंने ज्वाइन किया, आपको मेल कर दिया गया है। अभी तक जितने भी टेस्ट हुए हैं, कुछ चीज़ें देखने में आ रही है कि जिन्होंने ज्वाइन नहीं कर रखा है उनके भी ईमेल आईडी आ रही है, तो जो लोगों ने ज्वाइन कर रखा है वो परोपकार कर रहे हैं। एक टाइम बाद आपका ईमेल आईडी ब्लॉक हो जाएगा, फिर आप कंप्लेंट करेंगे, तो ऐसा मत कीजिए। आप अपना परोपकार अपने लेवल पे कीजिए, हमारे थ्रू करना चाह रहे हैं ये ठीक नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत मेहनत लगता है। देखिए सबका अपना अपना रहता है, तो मेरा ये रिक्वेस्ट है कि आप उसको अपने लेवल तक रखें, शेयर वगैरह ना करें, नहीं तो आप कोई ऐसा ईमेल आता है जिसने ज्वाइन नहीं कर रखा तो ओबियसली वो ब्लॉक हो जाएगा अब आने वाले टाइम में। और Test series से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी ये कंफर्म है कि अब आपका एग्ज़ाम जल्दी ही होने वाला है, क्योंकि ये, ये एजुकेशन मिनिस्ट्री की मीटिंग है और इसमें एजेंडा लिया गया है, तो ये मामला सरकार भी सीरियस लेके चल रही है। आप अपनी पढ़ाई वापस से शुरू कर दीजिए। एक और जो रिक्वेस्ट है मेरा, आपको जो देखना है देखिए, उसमें कोई ए, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पॉजिटिविटी में बहुत सारे ऐसे ए, लोगों को जानता हूँ जिनकी तैयारी बहुत अच्छी लेवल की हो गई थी, वो इवन 25, 26 तो हर टेस्ट में सही कर रहे थे, लेकिन अब उनका जो एक पॉजिटिविटी है वो कम हो गई है। और उसकी वजह है कि उन्होंने बहुत सारे चैनल देख लिए जिन्होंने उनको यहाँ तक बताया कि एग्ज़ाम इस साल नहीं होगा, या एग्ज़ाम है जिसमें ये धांधली होगी वो धांधली होगी, इस तरीके की चीज़ें। देखिए जब तक एग्ज़ाम की डेट गवर्नमेंट नहीं बताती है जब तक तो नहीं होगा, सही है, लेकिन पहले से ही कोई, और स्पेशली वो लोग जो तैयारी नहीं करवा रहे हैं, कम से कम ऐसे चैनलों को आप देखिए, लेकिन भरोसा मत कीजिए कि ये ही ये जो बोल रहा है वो ही सही है, क्योंकि जो तैयारी करवा ही नहीं रहे हैं उसको ज़्यादा पता नहीं है, वो उसके दिमाग में क्या है वो आपके दिमाग में तक पहुंचा रहा है। इसलिए एक पॉजिटिव अप्रोच के साथ आप वापस से शुरू कर दीजिए। उम्मीद है कि या तो मार्च के लास्ट, अदरवाइज अप्रैल में आपका एग्ज़ाम होगा। अब ये देखते हैं, इस मीटिंग के बाद ही पता चलेगा। और वैसे भी इसमें ज़्यादा गवर्नमेंट को करना नहीं है। अगर चेयरमैन का अपॉइंट कर देते हैं तो एग्ज़ाम हो जाएगा। चेयरमैन का अपॉइंट नहीं करते हैं और एक मेंबर भी अपॉइंट कर दिया जाता है इसमें आयोग में, तो भी एग्ज़ाम हो जाएगा। तो गवर्नमेंट के लिए कोई बड़ा काम नहीं है, वो एक लेटर निकाल के वो कर देंगे अपॉइंट, जो उसमें ज़्यादा ही प्रॉब्लम आएगी नहीं। लेकिन आप भी अपने लेवल पे गवर्नमेंट तक मैसेज पहुंचा सकते हैं कि आप इसको जल्दी करवाएं। और भी कोई क्वेरी है पूछ लीजिएगा। Thank you very much.